प्यारे बच्चों, मुक्तलीब मजाहिब के मानने वाले लोग मुक्तलीब तहवार मनाते हैं, क्या आप इन तहवारों के नाम बता सकते हो? प्यारे बच्चों, ईद, होली, दिवाली, रक्षाबंदन, बक्रईद प्यारे बच्चों, ईद की खुशिया हम एक दूसरे के साथ मिलजल कर मनाते हैं, दिवाली रोशनी का तहवार है, हर तरब खुशिया ही खुशिया नजर आती है रक्षाबंदन में बहन अपने भाई को राखी बांदती है, और भाई अपनी बहन की इपाज़त की जिम्मेदारी लेता है और प्यारे बच्चों, होली में क्या करते हैं? शाबाश, एक गड़ा करके होली जलाते हैं, यानि होली का दहन करते हैं दोस्त अहबाब जमा होकर एक दूसरे पर रंग फेकते हैं प्यारे बच्चों, होली को रंगों का तहवार या महबबत का तहवार भी कहा जाता है ये तहवार बुराई पर अच्छाई की फते, मौसा में सर्मा का इक्तिताम होता है होली में बाहर की आमद होती है, मिलने, खेलने, हसने, माफ करने और तूटे रिष्टों को दोबारा जोडने का ये तहवार है लेकिन, प्यारे बच्चों, आज हम जो पाट पढ़ने जा रहे है उसका नाम है अलग अंदाज में होली इस कहानी के जरिये, लेखक ने, मुजर्गों के मसाइल और उनके साथ बुरा सुलूक इस पर रोशनी डाली है हमारे यहां संयुक्त परिवार, यानि मुश्तरका खांदान खांदान का एक साथ रहना इसकी बजाए एकल परिवार, यानि इन्फिरादी खांदान सब अलग-अलग रहते हैं और घर के बुजर्ग यानि माबाप की जिम्मेदारी कोई उठाना नहीं चाता उन पर कोई ध्यान नहीं देता और कुछ लोग तो अपने वालिदयन को उरुद्ध आश्रम यानि बुजर्गों का घर, बुड़ों का घर इसमें तक पहुचा देते हैं जहां उन्हें अपने घर, खांदान वालों का प्यार, पोते और पोतियों का प्यार, महबत नहीं मिल पाता प्यारे बच्चों, इस कहानी में बच्चे होली का तहवार उरुद्ध आश्रम में जाकर मनाते हैं और वहां के बुजर्ग, यानि उरुद्ध आश्रम के बुजर्ग, सचमुच अपने सारे दुखदर्ग भूल जाते हैं और उन बच्चों के साथ गुल मिल जाते है अपने बच्चों का ये गुण देखकर उनके वाले देन और उनके महले वाले इन बच्चों की टीम का उरुद्ध आश्रम के आने के बाद तालियों के साथ इस्तिकवाल करते हैं तो प्यारे बच्चों चलिए पढ़ते हैं हिंदी सुगम भारती सात्वी कक्षा का दूसरी एकाई का पाट अलग अंदाज में हो ली